Hello students, welcome back to stand-up classes. तो इजडरेंट, आज के च्लास में हम बात करने वाले हैं ने भी SSR और AA के एक्जाम पैटरन के बारे में. चाहँ है這裡 content just just listened professor मैं इसलिए कहा रहा हूँ क्योंकि आप लोगों मेंसे बहुसार एच्डेंट को अभी वी फोलिग्जाम पैटर्न की जानकारी ही नहीं है इसलिए तैयारी से पहले आपके लिए अच्छा होगा कि फोली एच्जाम पैटर्न को जो है सबसे पहले जान लें फिर तैयारी करते रहें तो सबसे पहले हम बात करते हैं SSR यानि Senior Secondary Recruit को लेकर तो मैं आपको बताओं कि इसका एक्जाम आनलाइन होगा जो कि 60 मिनट यानि एक घंटे का पेपर होगा आपका पेपर जो चार सेक्षन यानि English, Math, Science and General Knowledge में भटा होगा और पेपर 12th लेबल के स्लेबस पर बैस्ट होगा पेपर का रिजल्ट आपको ततकाल मिल जाएगा यानि परिच्छा के दिनी पर इसमें आपको एक चीज पर विसेज ध्यान देना होगा और वो है कि इसमें निगेट्व मार्किंग है इसमें आपको सतर करायना होगा जब आप रिटेन इग्जाम उप्तिल कर लेंगे तो आपको जो है दो से चार दिन के अंदर PFT यानि फीजिकल फीटनेस टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा जिसमें आपको 1600 मिटर्स का रेस जो है 7 मिनट यानि 7 मिनट में पूरे करने होग और साथ ही साथ जो है 20 उठक बैठक और 10 डंड बैठक सामिल होंगे प्यप्ति क्रेक करने के बाद आपको इस्टेंट्स जो है मेडिकल चेकप से गुजरना होगा अब बात करते हैं इस्टेंट्स ए यानि जो है आटी फीसर अपरेंटिस के पद को लेकर तो इसका पेपर कंपूटर बैस्टी होगा जिसमें हेंड्रेट कोश्चन्स मौजूद होंगे प्रते प्रस्म का जो है एक अंक होगा पेपर की अधी एक घंटे की होकी जिसमें जो है इंग्लीज साइंस मैथ और जर्न नालेज से प्रशन होंगे और मैं आपको बताते चलूं कि निगेटि फिटनेश टेस्ट से गुजरना होगा जिसमें शीश्टिन एंडेट मीटर्स का से मिनिट में कम्प्लीट करना होगा उसके बाद जो है बीस उठक बैठक और दस जो है डेंड़ बैठक लगाने होंगे प्यप्टी टेस्ट को पास करने के बाद आपको मेडिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा सो इस्डेंट्स यह है आपके नेभी एससर एक एक्जाम पेटरंस सो वीडियो पसंद आयो तो लाइक जरूर करें और कोई डाउट हो तो कमेंट बाक्स में जरूर पूछ लें मिलते हैं नेस्ट वीडियो में थैंक्स